हैमिल्टन में भारत और न्यूजीलैंड के बीच दूसरा वनडे खेला जा रहा है। इस मैच के दौरान जिस तरह से हैमिल्टन के मैदान के ऊपर काले बादल मंडराते दिखे, ठीक वैसी ही उमड़ घुमड़ अभी sanju samson को लेकर भी दिख रही है। दरअसल sanju samson को फिर से भारत ने प्लेइंग इलेवन से बाहर कर दिया है। हैमिल्टन में टॉस होते ही कप्तान shikhar dhawan ने टीम में दो बदलावों की बात कही, जिसमें से एक प्लेइंग इलेवन में sanju samson का बाहर होना रहा। पर बड़ा सवाल यह है, आखिर क्यों? अलग शहर, अलग हालात और अलग कंडीशन, टीम में तालमेल बिठाने के लिहाज से टीम में परिवर्तन जरूरी हो जाता है। हैमिल्टन वनडे के लिए team india में sanju samson की जगह दीपक हुड्डा को ले लिया गया। दीपक हुड्डा को लेकर शिकायत नहीं, पर sanju samson के साथ जो हुआ वो भी सही नहीं लगता। अगर दीपक हुड्डा को इन अगर दीपक हुड्डा को इन करके किसी को बाहर ही करना था तो वो नाम भी हो सकते थे और भी जो स्कोर नहीं कर रहे हैं और जिनका रिकॉर्ड वनडे में sanju samson से कहीं ज्यादा खराब है। sanju samson ने ऑकलैंड में खेले गए पहले वनडे में अड़तीस गेंदों का सामना करते हुए छत्तीस रन बनाए थे। संजू की इस पारी से साफ था कि वो लय में हैं और दूसरे वनडे में हो सकता है मौका देने पर उनका आत्मविश्वास और बढ़ जाता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। टीम से सैमसन को ड्रॉप कर दिया गया। हालांकि मैनेजमेंट चाहता तो rishabh pant या फिर सूर्य कुमार यादव में से भी किसी को ड्रॉप कर सकता था। ऑकलैंड में खेले गए वनडे में तेईस गेंदों पर पंद्रह रन बनाकर भी rishabh pant टीम में हैं, शायद सिर्फ इसलिए क्योंकि वो इस दौरे पर वनडे टीम के उपकप्तान भी हैं। टीम मैनेजमेंट को अगर कीपर बैट्समैन के साथ ही जाना था तो sanju samson बेहतर विकल्प हो सकते थे। पंत की तरह सूर्य कुमार यादव पर भी सैमसन का पलड़ा भारी लगता है वनडे में। बेशक हाल के टी ट्वेंटी मुकाबलों में सूर्य कुमार यादव बेहतरीन टच में दिखे हैं, लेकिन वनडे में उनकी राम कहानी अलग है। यहां उन्होंने पिछले चार वनडे पारियों में सिर्फ तेरह, नौ, आठ, चार का ही स्कोर किया है, यानी केवल एक बार ही दहाई का आंकड़ा उन्होंने छुआ है। वहीं sanju samson ने पिछली चार वनडे पारियों में छियासी नाबाद, तीस नाबाद, दो रन नाबाद और छत्तीस का स्कोर किया है। मतलब तीन बार नाबाद और एक अर्धशतकीय पारी भी इसमें शामिल है। इन आंकड़ों से साफ है किसे खिलाया जाना चाहिए था और किसे नहीं। दीपक हुड्डा को मौका देने के लिए सूर्यकुमार यादव इसलिए भी बेहतर विकल्प होते क्योंकि इससे उन्हें लगातार क्रिकेट से आराम भी मिल जाता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हुआ क्या कि sanju samson को पहला वनडे मुकाबला खिलाया, उसके बाद बाहर का रास्ता दिखा दिया। अब कब तक बाहर रहेंगे कहां नहीं जा सकता, लेकिन टीम मैनेजमेंट एक बेहतरीन खिलाड़ी को, एक बेहतरीन बल्लेबाज को बाहर बैठाकर क्या दर्शाना चाहती है, क्या दिखाना चाहती है, ये भारतीय टीम मैनेजमेंट आखिर किस तरह से अपना प्लेइंग इलेवन चुन रही है वो समझ में नहीं आता, क्योंकि संजू जितना खेलेंगे उतने ही ज़्यादा टच में आएंगे, उतने ही ज़्यादा लय में आएंगे, लेकिन ऐसा दिख नहीं रहा। बहरहाल sanju samson की वापसी को लेकर, टीम वनडे में सिलेक्शन को लेकर और प्लेइंग इलेवन को लेकर आप लोगों की क्या राय है ज़रूर हमें बताइए। सोशल मीडिया पर ये आप हमारे प्लेटफॉर्म पर वीडियो देख रहे हैं और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक या दूसरे प्लेटफॉर्म पर अगर हैं आप तो ज़रूर हमें लाइक कीजिए। शुक्रिया।